में क्या करना है कि इसके अंदर का जो फिलामेंट है फिलामेंट टूटे बिना इस क्लास को तोड़ना है और वो भी एक अपने आप में एक टास्की है और तो देखते हैं कि क्या कर सकते है कि यह फिलामेंट तूटता है कि क्या होता है टाइस हमें इस थैली में रपट लाते है इसको और फिर इसको परते हैं पैर देखते हैं में पैर है लफना पैर अब आफ इस से देख से और लुट जाया है तो एसे अब हम क्या करेंगी कि दूशे बालब को को सिदा यहां से काट ही देते हैं यहां से काटते हैं पिरिकि उसमें ज्यादा कुछ होगा नहीं और फिलामेंट भी नहीं टूटेगा अब चली जली से खाट तो गाने सब्सक्राइब देख सकते हो कि हमारा यह जो बल्ब है सक्सेशफूल इसका गलाश तूट गया और पिलामेन भी बच गया जल्ली से हम क्या करते है अब इसको तीड़ दीड़ी रखते है इसको लगाते है इस होलडर में और फिर करते है स्वी चौन फिर देखते है क्या होता है और अब करते हैं हम इसको स्टार्ट फिर देखते हैं कि क्या होता है कि तर से निकल गया है और कैसे यह जल गया पूर यह पूरा का पूरा फिलामेंट कैसे जला है वह गाई साथी देखा है तो आपने देखा कि यह किस तरह इसका फिलामेंट यह जल के इदर से निकल गया यह इदर से लास्ट में से निकला इसलिए वह जलना बंद हो गया तो हम एक बार और ट्राय करते हैं कि इसको इदर ऐसे लगा देते हैं नहीं पर अटका देते हैं और याज आप देख से मैंने इस दर इसको आठका दिया है अब में लगाता हूँ इसके स्वीच फिर्म करते हैं और विट डिए अजा है व्हाएज आपने आपने देखा कि यह के ऐसे फिल से एक बार जला तुपि मैंने ये फिलामेंट को ऐसे इदर अटका दिया मतलब की इसको जोप दिया Siằl इसलिए ये फिल से जल गया, एक बार और ड्राय करते हैं, और फिल देखते हैं कि अब की बार भी जले गाई जाए, नहीं वोथियं आप देख सकते हैं, ये जब लगाने गाया, तक कि आपने देख कि ये पूर इयर जकियादा जाया ज़सी पूरा ती कपि से खाल नहीं, ये इस वींटेनेगव कोस्छेचे हैं, अगर वीडियो पसन林 पेसलिए तो याईख सेब्स्क्रायब कर सकते हैं, अब मिलते ह अगली वीडियो में तब तक के लिए दनने वाज़